हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS number one पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार की जनगणना रिपोर्ट को देखने वाले हैं और साथ में फनी एवं मस्त ट्रिकों से उसको याद करने वाले हैं, जिससे एग्जाम में अगर उससे प्रश्न आता है तो वो आसानी से हम उसको बहुत ही अच्छे से कर पाएंगे। आइए वीडियो शुरू करें। वीडियो शुरू करें इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। यह जो रिपोर्ट है वह एडुटेरिया प्रकाशन का Bihar special जो सामान्य अध्ययन आया हुआ है उससे इसको हम लोग लिए हुए हैं। इसमें इस रिपोर्ट से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं, उन सबका हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। और एक बार फिर मैं बता दूं, हम लोग बहुत ही अच्छे से ट्रिक से याद करने वाले हैं और आप जो है एग्जाम में बहुत अच्छे करके आओगे। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या कितनी है? इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या देश की जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो बिहार का जो जनसंख्या है वह देश की जनसंख्या का लगभग 8.6% है। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, जनसंख्या की दृष्टि से बिहार देश में कौन सा स्थान रखता है? तो जन जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का जो है वह देश में तीसरा स्थान है। सही आंसर ऑप्शन ए सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, बिहार की शहरी एवं तथा ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो बिहार की शहरी एवं ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत ग्यारह दशमलव तीन एवं ग्रामीण का जो है अट्ठासी दशमलव सात प्रतिशत है। इसका सही आंसर सी हो जाएगा। अब इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? तो अब इस आप सबको ही जानते हैं कि बिहार में जो है वह शहरों की अपेक्षा गांव में लोग अधिक रहते हैं। क्या रहते हैं? शहरों की अपेक्षा यदि हम सिटी के टाउन कर अगर बात कर लें, टाउन की अगर हम लोग बात कर लें और विलेज की बात कर लें, तो टाउन में रहने वाले लोगों से ज़्यादा लोग रहते हैं विलेज में। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि टाउन में जो लोग हैं वह ग्यारह दशमलव तीन परसेंट हैं। हम लोग इसको मोटा मोटी ग्यारह दशमलव ग्यारह परसेंट मान लेते हैं और इससे जो है आठ गुना, यानी शहर में जितना लोग रहते हैं उससे ज़्यादा आठ गुना ज़्यादा, कितना गुना? आठ गुना ज़्यादा लोग जो है गांव में रहते हैं। तो इससे हो जाएगा ग्यारह से आठ गुना हो जाएगा अट्ठासी दशमलव सात सात, यानी अट्ठासी परसेंट। इसको हम लोग मोटा मोटी याद रखते हैं फिगर। अगर प्रश्न आता है एग्जाम में तो इतना फिगर याद रहेगा तो हम प्रश्न को आसानी से करके चले आएंगे। आगे बढ़ते हैं, आशा करता हूँ ये आपको याद हो गया होगा। अगला प्रश्न है, नगरीय जनसंख्या की दृष्टि से देश में देश के राज्य केंद्र शासित प्रदेश में बिहार का स्थान कितना है?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बारहवां स्थान है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, और वही क्रम में बताना है सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा पटना, पूर्वी चंपारण एवं मुजफ्फरपुर। इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे, तो इसके लिए हम लोग एक कहानी सुनते हैं जिसमें यहाँ पे बात की जा रही है जनसंख्या की। तो जनसंख्या कहीं ना कहीं जो है वो शादी से रिलेटेड करता है, शादी से रिलेटेड करता है, और शादी जो है अभी के समय में कहीं ना कहीं पढ़ाई एवं नौकरी से रिलेट करता है, ठीक है। तो एक लड़का है, एक लड़का है वह पटना क्या करने जाता है, पढ़ाई करने जाता है। क्या करने जाता है, पढ़ाई करने जाता है, जिससे कि उसकी शादी हो जाए। लेकिन करता ये है कि वहाँ से चंपा को लेकर क्या हो जाता है, फुर हो जाता है। क्या हो जाता है, फुर हो जाता है, चंपा को लेकर भाग जाता है। <laughs> तो इससे जो है क्या होता है, इसे हम लोग याद रख सकते हैं आसानी से कि जनसंख्या में सबसे पहले पटना, फिर पूर्वी चंपारण और उसके बाद फुर से याद रख लेंगे मुजफ्फरपुर। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, बिहार में न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है। तो याद रखेंगे बिहार में न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला जो है, सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, शेखपुरा, शिवहर एवं अरवल। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला कौन सा है, तो वह जो है मधेपुरा है। अब इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे, तो इसको हम लोग याद रखेंगे, इसमें आ रहा है मध्य, तो मध्य से हम लोग याद रखते हैं आधा, आधा, और एक भाग आ रहा है पूरा, क्या पूरा। तो जो यह जो था वह 2011 से पहले क्या था, यहाँ के जनसंख्या आधा था, और उसके बाद क्या किया, कर लिया यह, और इतना अपना में वृद्धि किया, इतना वृद्धि किया कि यह पूरा का पूरा हो गया। तो यह जो इतना वृद्धि किया कि जनसंख्या जो है वह सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि कर लिया। तो इससे हम लोग याद रख सकते हैं आधा से आधा और पूरा से पूरा, यानी आधा से पहले कम था और बाद में क्या कर लिया, खुद को जनसंख्या वृद्धि करके पूरा कर लिया। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि वाला जिला है। तो न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि वाला जिला कौन सा है, अरवल है। कौन सा है, अरवल है। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। इसको भी हम लोग एक कहानी से याद रख सकते हैं, अरवल से याद रख सकते हैं परवल। क्या, परवल। अरवल से हम लोग याद रख सकते हैं परवल। क्योंकि उस गांव, मान लेते हैं कि एक परिवार में बहुत सारे सदस्य हैं, जनसंख्या वहाँ का ज़्यादा था, तो वहाँ पे परवल इतना महंगा हो गया था कि परवल जो है वो सब किसी को आ ही नहीं रहा था खाने के लिए, ठीक है, सब्जी में वो खरीद ही नहीं पा रहे थे। तो क्या किया वहाँ पे, जनसंख्या वृद्धि क्या की है, वो न्यूनतम कर लिए, अपना अपना जनसंख्या वृद्धि न्यूनतम कर लिए। क्या करने के लिए, परवल खाने के लिए। इसका सही आंसर अरवल हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला जो है वह गोपालगंज है। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? गोपालगंज, इसमें एक शब्द आ रहा है गोपाल। गोपाल जो है हम लोग भगवान कृष्ण को कहते हैं। किसको कहते हैं? भगवान कृष्ण को गोपाल के नाम से जानते हैं। तो आपको मालूम ही होगा कि जो भगवान कृष्ण थे उनके साथ में कितनी गोपियाँ जो थी वो वहाँ पे भगवान कृष्ण के साथ कितनी गोपियाँ उनको चाहती थी, उनसे प्रेम करती थी। तो यहाँ पे जो है लिंगानुपात बहुत ज़्यादा था, इसलिए इससे हम लोग याद रख सकते हैं क्या हो जाएगा, गोपालगंज जो है वो लिंगानुपात में सर्वाधिक जिला है। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम लिंगानुपात की अगर बात करें तो मुंगेर, मुंगेर जो है वो न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है। अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला है। तो यहाँ पे बात किया जा रहा है सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात का, इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा किशनगंज। क्या हो जाएगा? किशनगंज। इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? इसमें भी आ रहे हैं किशन भगवान। कौन कौन से आ रहे हैं? किशन भगवान आ रहे हैं। तो इससे भी हम लोग याद रख सकते हैं कि यहाँ पे भी शिशु लिंगानुपात क्या होगा? सर्वाधिक होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम लिंगानुपात वाला शिशु लिंगानुपात जो है वो वैशाली है, वैशाली है या, या इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? इस इसका जो है दोस्तों बहुत, बहुत ही फनी ट्रिक्स बनाया गया है, तो आप इसको ध्यान से सुनिएगा। होता ये है कि यहाँ पे जो है वो किसी का भी शादी होता है तो लिंगानुपात इतना कम है कि वहाँ पे शादी होने के बाद किसी को साली मिलती ही नहीं है। क्या साली मिलती ही नहीं है? जैसे जो वाइफ होती है उनकी, उस, उन, उनकी बहन जो होती हैं उन बहनों को साली के नाम से जाना जाता है। तो चूँकि लिंगानुपात बहुत कम है इसलिए जिसका भी शादी होता है तो उसको रिश्ते में साली जो है वो नहीं मिलती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा साली से हम लोग याद रख सकते हैं वैशाली। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला है। तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला की अगर बात करें तो इसका सही आंसर हो जाएगा शिवहर। कौन सा? शिवहर। इसको अब हम लोग कैसे याद रखेंगे? अभी जो सावन का महीना चल रहा था तो जो, जो शिवालय था वहाँ पे वहाँ पे जो भक्त लोग थे उनका अगर आप देखिए होइएगा वीडियो तो उसमें देखे होइएगा कि कितने सारे लोग एक दूसरे से सटे हुए रहते थे। वहाँ पे जो जनसंख्या घनत्व था बहुत काफ़ी था, बहुत ज़्यादा था। तो उसे हम लोग याद रख सकते हैं कि शिवालय से जो शिवहर राज्य है, शिवहर जो जिला है, माफ़ कीजिएगा राज्य नहीं, शिवहर जो जिला है वहाँ पे जो है जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है। सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला की बात करें तो सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कैमूर। क्या हो जाएगा? कैमूर हो जाएगा।
अब इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? कैमूर में एक शब्द आ रहा है मोर, तो इस मोर से हम लोग याद रख सकते हैं मोर। क्या? मोर। तो जहाँ पे मोर रहेंगे वहाँ पे लोग कम ही न रहेगा, तो मोरों की संख्या जहाँ पे ज़्यादा है तो इसलिए वहाँ पे लोग कम रह रहे हैं, इसलिए वहाँ का जनसंख्या घनत्व तो क्या है? कम है। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का लिंगानुपात, बिहार का लिंगानुपात कितना है? सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 918 है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का शिशु लिंगानुपात, शिशु लिंगानुपात की बात करें तो वह यह जो है 935 हो जाएगा। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व है, तो बिहार का जनसंख्या घनत्व 1106 है। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिला का साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो बिहार के किस जिला का साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो रोहतास का साक्षरता दर सर्वाधिक है। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब बात करें इसका कि हम लोग अब इसको कैसे याद रखेंगे, तो इसमें एक शब्द आ रहा है ताश। क्या? ताश। चूँकि यहाँ का लोग इतना ज़्यादा शिक्षित है, इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा है कि यहाँ पे कोई भी जो है वो ताश नहीं खेलता है। क्या करता है? कोई भी ताश नहीं खेलता है। तो हम लोग आराम से ताश से याद रख सकते हैं रोहतास। तो रोहतास में साक्षरता दर जो है वो सर्वाधिक है। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिला में साक्षरता दर न्यूनतम है? तो बिहार के किस जिला में साक्षरता दर न्यूनतम है? सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पूर्णिया। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पूर्णिया। अब इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? इसमें आ रहा है शब्द पूर्णिया, इसको हम लोग एक भोजपुरी शब्द से रिलेट कर लेंगे पुरनिया। क्या? पुरनिया। जितना भी पुरनिया लोग है वह जो है वो साक्षर नहीं था, वो पढ़ा लिखा नहीं था, वो पढ़ाई लिखाई के बारे में उतना नहीं जानता था, तो इसलिए इससे हम लोग याद रख सकते हैं कि यहाँ पे न्यूनतम दर क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा पूर्णिया में। आगे याद, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का साक्षरता दर है, तो बिहार का साक्षरता दर कितना है? तो यह जो है इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत है। सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? आरोही क्रम में बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा रोहतास, पटना एवं भोजपुर। रोहतास, पटना एवं भोजपुर। अब इसका हम लोग क्रम कैसे याद रखेंगे? तो क्रम याद कर लेते हैं। रोहतास से हम लोग याद रख सकते हैं रोहित। रोहित जो है पढ़ने लिखने कहाँ चला गया? पटना चला गया। और वहाँ जाके वो पढ़ाई लिखाई नहीं करता था, क्या करता था? खाली भोज कराता था, ठीक है। तो ये हमारा क्रम हो याद हो गया। और ऐसे भी याद रख सकते हैं कि इसके पहले हम लोग याद रखें कि सबसे अधिक साक्षरता जो है वो दर कहाँ है? तो रोहतास में है, चूँकि वहाँ का लोग पढ़ा लिखा है और वहाँ जो है वो ताश नहीं खेलता है लोग। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का पुरुष साक्षरता दर है। तो बिहार का पुरुष साक्षरता दर की बात करें तो यह जो है वो इकहत्तर दशमलव दो प्रतिशत है। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक पुरुष तथा महिला का साक्षरता दर क्रमशः किस जिला में है? तो बताना है कि सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर किस जिला में है और सर्वाधिक महिला साक्षरता दर किस जिला में है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, दोनों का आंसर रोहतास हो जाएगा। अभी हम लोग इसको ट्रिक से याद किए हैं, चूँकि यहाँ का लोग सबसे ज़्यादा शिक्षित है इसलिए कोई भी जो है वहाँ पे ताश नहीं खेलता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का महिला साक्षरता दर कितना है? तो बिहार की महिला साक्षरता दर की बात करें तो यह जो है इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत है। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम पुरुष तथा महिला साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम पुरुष साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है और सबसे कम महिला साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। यदि पुरुषों की बात करें तो जो पूर्णिया है, जो पुरनिया लोग हैं, वो जो पढ़ाई लिखाई में ध्यान नहीं देता है, इसलिए पुरुषों में सबसे कम साक्षरता दर कहाँ है? पूर्णिया है। और बात करें महिलाओं में सबसे कम साक्षरता दर, तो महिलाओं में सबसे कम साक्षरता दर सहरसा है। अब इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? महिलाओं के शिक्षित होने के लिए, महिलाओं के साक्षर होने के लिए कोई भी जो है उन्हें सहारा नहीं देता है। क्या करता है? सहारा नहीं देता है। तो इससे हम लोग याद रख सकते हैं सहरसा। सहरसा से हम लोग याद रख सकते हैं कि महिला साक्षरता दर में सबसे कम सहरसा है, क्योंकि लोग, कोई भी लोग जो है वो महिलाओं के साक्षर होने के लिए सहारा नहीं देता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का ग्रामीण साक्षरता दर कितना है? तो बिहार का ग्रामीण साक्षरता दर जो है वो 59.8% है। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का शहरी साक्षरता दर कितना है? तो बिहार का शहरी साक्षरता दर जो है वह 76.9% है। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीणीय साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक ग्रामीणीय साक्षरता दर वाला जिला जो है वो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, रोहतास। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम ग्राम ग्रामीण साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम ग्रामीण साक्षरता दर वाला जिला जो है पूर्णिया, यही अभी हम लोग पढ़े हैं। साक्षरता दर में वृद्धि, सर्वाधिक साक्षरता दर रोहतास और कम जो है वो पूर्णिया हो जाएगा। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शहरी साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? शहरी साक्षरता दर में अगर बात करें तो वह हो जाएगा कैमूर। सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम शहरी साक्षरता साक्षरता वाला बिहार का जिला कौन सा है? तो सबसे कम अगर शहरी साक्षरता की बात करें तो वो है शिवहर। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार 2001 से 11 के दौरान बिहार का दशकीय वृद्धि दर कितना है? तो बिहार का दशकीय वृद्धि दर की अगर बात करें हम तो यह है पच्चीस दशमलव चार दो परसेंट है। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला की अगर बात करें तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मधेपुरा, किशनगंज एवं अररिया। मधेपुरा, किशनगंज एवं अररिया। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला की बात करें तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा गोपालगंज, दरभंगा एवं मुंगेर। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गया एवं शिवहर। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला की बात करें तो सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा गया एवं किशनगंज। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कुल जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए पंद्रह दशमलव नौ एक प्रतिशत है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला की बात की जाए तो उसमें हो जाएगा पश्चिमी चंपारण एवं शिवहर। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पश्चिमी चंपारण एवं खगड़िया। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 1.3 प्रतिशत। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में 1000 से अधिक लिंगानुपात वाला जिला की संख्या कितनी है? 1000 से अधिक लिंगानुपात वाले जिला की संख्या जो है वो एक है। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में कितना ऐसा जिला है जिसका साक्षरता दर राष्ट्रीय साक्षरता दर से अधिक है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। एक ऐसा जिला है जिसका साक्षरता दर जो है वो राष्ट्रीय साक्षरता दर से अधिक है। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या किस धर्म की है? तो सर्वाधिक जनसंख्या की बात करें तो वह जो है सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हिंदू, मुस्लिम, ईसाई एवं सिख। सबसे अधिक जो है हिंदू का है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार संथाल जनजाति के लोग बिहार के किस जिला में मुख्यतः निवास करते हैं? तो संथाल जनजाति के जो लोग हैं वह बिहार के किस जिला में निवास करते हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार मुंडा जनजाति के लोग बिहार के किस जिला में निवास करते हैं? तो मुंडा जनजाति के जो लोग हैं इसका भी सही आंसर ऑप्शन ही हो जाएगा, एक से अधिक इसका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में कितनी ऐसी जिला हैं जिसका जनसंख्या 10 लाख से कम है? तो 10 लाख से कम जनसंख्या वाले जिलों की संख्या तीन है। सही आंसर सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता की दृष्टि से सभी राज्यों में बिहार का स्थान कितना है? तो साक्षरता की दृष्टि से सभी राज्यों में बिहार का जो है स्थान अंतिम से पहला स्थान है। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम नगरीय जनसंख्या तथा न्यूनतम नगर नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला एवं उसका प्रतिशत की बात करें तो जिला में शिवहर हो जाएगा और प्रतिशत में समस्तीपुर हो जाएगा। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या तथा सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला बताना है। तो नगरीय जनसंख्या में सर्वाधिक जो है वह पटना है और प्रतिशत में भी पटना है। सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। यह सीरीज यहीं पर समाप्त होता है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको यह कैसा लगा।